हलो फ्रेंड्स विल्कम तो माई चैनल में आप लोगों के साथ आज बहुत ही टेश्टी यह में शीरेश्य पर शेयर करने वाली हुई है चावल की खीट यहां पर मैंने दो केजी मिल्क ले लिया है और इसको बॉयल करने के लिए चटा दिया है और इधर मैंने कॉफी वाले म और फिर जैसे ही मिल्क में वाल आ जुका है और फिर एक वाल आने के बाद भी आप इसको कमप्लेम पे 5 मिन तक वाल होने दें लेट कर दूँगी और चावल को लगातार आप कल्शी से चलाते रहने तो नीचे तले में बैठ जाएगी और चलाते रहने से इसमें गाट भी नहीं आएगी आप लागातार चलाते रहें और में बहुत इक खास ट्रिक इसमें आप लोगों को बताने वाली हूं तो आप लोग इस ट्रिक को जरूर अपलाए करिएगा उसके बाद फिर बनाके देखिएगा बहुत इगाड़ी से और यमी से खीर बनके रेडी हो लें आप कम या ज्यादा भी कर सकते हैं यहां पर मैं काजू और फिर इसे टोकल छी चावल निकाल के मिक्षी के जार में ले लिया उसका पेश्ट बना लेना है यही हमारी खास ट्रिक आप इसे जरूर ट्राय करें एक बार जरूर मेरे तरिके से बनाए तो फिर आप मेरे एक षण सेयर करना की कैसी लगी दिल्ख मैंने विश्ट तैयार कर लिया है अब इसको मैं खीर में ढाल दोगी और खिर में डाने के बाद हमारी कंसिस्टेंसी तूरत आपको इसमें इम्प्रूमेंट दिखेगा कि हमारी खीर जो है कारी होने लग गई और बहुती गारी तै पकनी जाता है जब तक मुझे लगातार चलाते रहना है और वीज पीज में चावल को चेक करते रहना है कि हमारे चावल कितनी पकी और जैसे ही पकेगी हमारी चावल तो उसमें हम यह हाप कप सुगर एड़ कर दूँगी उसके बाद एक तो बॉइल आने तक उसको और चलाना है जब तक फिर बॉइलना आ जाए सुगर डालने के बाद जब तक चलाना है तो यहां पे आप फिर उसमें अपने मन पसंद की ड् करना होने के बाद और भी गाड़ी हो जाएगी तो आप भी जरू ट्राइब करें जैसे अभी खीर दिख रही है ना बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी की आप खीर प्लीस हमारे चैनल को बहुत प्यार देजी लाइक करिए शेयर करिए कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए थ झाल